नई दिल्ली में मल्टी नेशनल कंपनी पतंजली आयुरवेद के विज्ञापन केस में आज सुप्रीम कॉट में सुनवाई हुई इस मामले में कोट के न्याएधीस हीमा कोहली और अमान तुल्ला ने आरोपियों के वकीलों की सुनवाई की पतंजली की और से एड़ोकेट मुकुल रोहतगी ने कहा हमने माफी नामा फाइल कर दिया है इसे 66 अकबारों में पब्लिश किया गया है जस्टिस हीमा कोहली ने आरोपियों के वकीलों से पूछा कि विज्यापन का साइज कितना था और उन्हें कटिंग भेजने का निर्दे कि वे अगले दो दिनों में ओन रिकोर्ड माफी नामा जारी करें मामले की अगले सुनवाई 30 अपरेल को होगी पतंजली आयरवेड ने सोमवार को एक वक्त अव्ये में कहा हम सुप्रेम कोड का पूरा सम्मान करते हैं हम इसके लिए माफी मांगते हैं भविश्य में कभी कि यसी गलती नहीं दोराएंगे स्विवाद में अब अगली कारवाई का इंतिजार है जिसमें कोड निर्दिष्ट तारिक पर सुनवाई करेगा